ओके, फाइनली आज इस वीडियो में बात करेंगे Realme 3 and 3i next update के बारे में। काफ़ी टाइम के बाद, मतलब लॉन्ग टाइम के बाद 3 एंड 3i डिवाइस के ऊपर वीडियो बना रहा हूँ। इसी कारण, इसीलिए एक लाइक तो बनता है। अगर आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक ठोक दो, ठोक ही दो, पाप लगेगा लाइक नहीं करोगे तो। करो करो। और आज इस वीडियो में बात करेंगे Realme 3 and 3i में नेक्स्ट अपडेट के साथ क्या फीचर्स एंड क्या चेंजेस मिलेंगे, और घुमा फिरा के जो न्यू अपडेट है वो 3 एंड 3i में कब रिलीज होगा, कब रोलिंग आउट स्टार्ट होगा। तो यार टाइम वेस्ट नहीं करते, वीडियो में सीधा आगे बढ़ते हैं। लेकिन मैं टाइम वेस्ट करूंगा, चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो यार सब्सक्राइब करो, करो ना, एंड बेल आइकन को दबाओ एंड चलो बैठो अपने गाड़ी में। सो गाइस यहाँ पे आपको थोड़ा बहुत बुरा लग सकता है बिकॉज आपको ट्रू इन्फॉर्मेशन देना मेरा काम है एंड इसी कारण आपको थोड़ा सा जो है हर्ट हो सकता है, और क्यों होगा वो आपको आगे पता चलेगा, इसीलिए इस वीडियो को कंटिन्यू वॉच करो। So guys officially Realme 3 and 3i में मई मंथ का latest C.10 update already मिल चुका है एंड काफ़ी अच्छी अपडेट थी, बहुत ही अच्छी अपडेट थी, जिसके साथ आप सभी के जो issues and problem C.9 में थे वो 100% solve Realme 3 and 3i May month C.10 update के साथ हो गए। देन उसके बाद C.10 update को लेके मुझे एक भी कमेंट नहीं मिला भाई कि मेरे डिवाइस में अपडेट इंस्टॉल करने के बाद इश्यूज एंड प्रॉब्लम फेस हो रहे हैं। टोटली 100% डिवाइस जो है अपडेट करने के बाद स्टेबल हो गया और इंप्रूव हो गया। देन उसके बाद मई अपडेट के बाद 3 एंड 3i में किसी भी टाइप का अपडेट नहीं मिला। आज है 2 जून एंड इससे पहले तो नहीं मिला है, लेकिन इसके बाद जो है डेफिनेटली कंफर्म अपडेट मिलेगा। तो वो कब मिलेगा चलिए जान लेते हैं। सो, अब ना सीधा पॉइंट पे आते हैं, Realme 3 and 3i में नेक्स्ट न्यू अपडेट कब रिलीज होगा। तो यार देखो, रिलीज डेट को लेके बहुत ही बड़ा कंफ्यूजन है मुझे एंड जो ट्रूली इन्फॉर्मेशन है वही मैं आपको बताऊंगा और सब कुछ मेरे अकॉर्डिंग होने वाला है। ओके, मेरे खुद के अकॉर्डिंग होने वाला है। जो एक्सपेक्टेड रिलीज डेट आपको बताने वाला हूँ वो मेरे हिसाब से होने वाली है। ओके, सो यहाँ पे न्यू अपडेट रिलीज डेट को लेके मुझे एक कंफ्यूजन है, आपको याद है नहीं है पता नहीं, लेकिन याद दिला देता हूँ। अप्रैल मंथ के पहले चलो, मतलब 220 के शुरुआत में चलो, जनवरी फरवरी और मार्च, आपको याद होगा उस पीरियड में, उस टाइम में जो 3 एंड 3i में कलर बेस अपडेट और रोलिंग आउट हो रहा था वो 2 मंथ में एक बार हो रहा था। क्यों हो रहा था? ऑलरेडी आपको पता है, रियलमी की अपडेट पॉलिसी है, 6 मंथ के बाद जो है जो भी अपडेट रोलिंग आउट होता है वो 2 मंथ में एक बार रोलिंग आउट होता है। एंड 3 एंड 3i में ये जो अपडेट पॉलिसी है वो शुरू हो गई थी, जो भी अपडेट मिल रहा था वो 2 मंथ में एक बार मिल रहा था। याद नहीं आया, याद करने की कोशिश करो, करो यार। ओके, देन उसके बाद अप्रैल का मंथ शुरू हुआ एंड अप्रैल के मंथ में कमाल धमाल बहुत सारी अपडेट मिली।
कुछ अर्ली एक्सेस अपडेट मिली, कुछ ट्रायल अपडेट मिली, कुछ स्टेबल अपडेट मिली, पता नहीं किस किस टाइप की अपडेट मिली, लेकिन बहुत सारी अपडेट मिली, ठीक है। और मई के मंथ में फिफ्टींथ मई को I think C dot ten की अपडेट मिली जो स्टेबल थी एंड सभी यूजर्स को रोलिंग आउट हुई। ओके, सो अब मुझे कंफ्यूजन ये है, अपडेट पॉलिसी के अनुसार अप्रैल मंथ पहले दो मंथ में एक बार अपडेट रोलिंग आउट हो रहा था एंड अप्रैल में ज़्यादा अपडेट इसीलिए मिली because Realme UI का अपडेट रोलिंग आउट होने वाला था, तो फिर उसके चलते अपडेट तो रोलिंग आउट होने ही वाला था। सो, अब नेक्स्ट अपडेट अपडेट पॉलिसी के अकॉर्डिंग जुलाई 2020 में मिलेगा, जून में नहीं, जुलाई 2020 में, बिकॉज ऑलरेडी मई 2020 में न्यू अपडेट मिल चुका है एंड जो जून का अपडेट है वो टोटली स्किप हो जाएगा, 100% स्किप हो जाएगा और सीधा आपको जुलाई 2020 का अपडेट मिलेगा। बिकॉज यार आपको पता ही है अपडेट पॉलिसी के अनुसार दो मंथ में एक बार अपडेट मिलता है, तो फिर ऑलरेडी मई का अपडेट मिल चुका है, जून का अपडेट स्किप हो जाएगा और सीधा जुलाई 2020 का अपडेट मिलेगा। ओके, तो यार Release Date को लेके यही मेरा एक कंफ्यूजन है, अपडेट पॉलिसी के अनुसार जुलाई 2020 में अपडेट मिलेगा या फिर सीधा ठोक देंगे जून के मंथ में ही थ्री एंड थ्री आई में न्यू अपडेट। देन अगर जून में अपडेट मिलता भी है तो फिफ्टींथ जून के बाद ही मिलेगा, बिकॉज जो न्यू अपडेट फिलहाल सी डॉट टेन का मिला है उसे थर्टीन डेज, मतलब यार वन मंथ कंप्लीट भी नहीं हुआ है, आज दो जून है एंड मुझे तो नहीं लगता कि फिफ्टींथ जून के पहले ही अपडेट मिलेगा, वन मंथ पहले कंप्लीट तो होने दो यार, उसके बाद अपडेट मिलेगा, ठीक है ना। अगर अपडेट मिलता भी है तो फिफ्टींथ जून के बाद, जून के लास्ट वीक में I think three and three I में न्यू अपडेट मिल सकता है, ठीक है। सो लास्ट में बस मैं यही बोलूँगा, three and three I new update को लेके मैं बहुत ज़्यादा कंफ्यूज हूँ। जितना आप वेट कर रहे हो उससे ज़्यादा उससे ज़्यादा मैं वेट कर रहा हूँ, बिकॉज मुझे ये देखना है कि रियलमी अपडेट पॉलिसी के अनुसार चलता है या फिर अपडेट पॉलिसी को अवॉइड करता है। सच में ये मुझे देखना है। तो अब वेट करने के अलावा और कुछ नहीं है, देखते हैं अपडेट कब मिलता है, ठीक है। सो, अब आते हैं सीधा मेन पॉइंट पे, न्यू अपडेट के साथ थ्री एंड थ्री आई में क्या फीचर्स एंड क्या चेंजेस मिलेंगे। तो यार देखो, मैं कंफर्म तो नहीं हूँ, श्योर तो नहीं हूँ, जो कुछ भी आपको चेंजेस बताऊंगा वो मेरे अकॉर्डिंग होने वाला है। ऑफिशियली रियलमी की तरफ से कुछ भी कंफर्म अभी तक नहीं हुआ है, ठीक है ना। एंड uh, देखो यार, आप सभी को पता है जो कुछ भी मैं आपको expected changes and features and release date बताता हूँ वो कभी गलत साबित नहीं होती है। अगर आप मुझे शुरुआत से फॉलो कर रहे हो तो आपको पता है पता है आपको। एंड इस बार भी थ्री एंड थ्री आई का जो अपडेट लोग है ना वो इससे मिलता जुलता ही मिलेगा, ठीक है। तो फर्स्ट जून और जुलाई का लेटेस्ट सिक्योरिटी पैच लेवल मिल जाएगा। क्यों मिलेगा वो मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ, जिस मंथ में अपडेट रिलीज होगा उसी मंथ का आपको लेटेस्ट सिक्योरिटी पैच लेवल मिलेगा। देन उसके बाद थ्री एंड थ्री आई में आई थिंक अभी तक officially DocVolt and Realme link का ऐप नहीं मिला है, जहाँ तक मैंने पता किया है। मेरे पास तो थ्री एंड थ्री आई है नहीं, बट यार मुझे कंफर्म पता है कि नहीं मिला है। और नहीं मिला है तो इस अपडेट के साथ चांसेस है कि आपको ये दोनों ही ऐप का ऑफिशियली सपोर्ट मिले, ठीक है। एंड उसके बाद फिक्स हो जाएगा भैया, जो भी इशू एंड जो भी प्रॉब्लम आपको फेस हो रहा है वो फाइनली न्यू अपडेट के साथ फिक्स हो जाएगा। देखो यार एक्चुअली जो रियलमी है वो इश्यूज एंड बग्स में कभी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करता है। जो भी इशू प्रॉब्लम फेस होता है वो टाइम टू टाइम, बिल्कुल टाइम टू टाइम फिक्स करता है। एंड इस बार भी मुझे हंड्रेड परसेंट उम्मीद है जो भी इश्यूज एंड प्रॉब्लम है वो न्यू अपडेट के साथ सॉल्व हो जाएगा। एनीवेज ये है मेरे अकॉर्डिंग UpdateLog। एंड हाँ, अगर आपको कोई three and three i C dot ten update के साथ इशू फेस हो रहा है तो यार नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना, मैं रियलमी वालों को रिपोर्ट करने वाला हूँ, मतलब फीडबैक दूंगा। तो यार इशू फेस हो रहा है ना तो नीचे बताओ, हम जो है रियलमी वालों को बताएंगे बताएंगे कि सॉल्व करो, ठीक है ना। एंड वर्जन आई थिंक मैं भूल गया, जो वर्जन मिलेगा वो सी डॉट इलेवन मिल सकता है, चांसेस है कि सी डॉट इलेवन ही मिले, वैसे ट्वेल्व थर्टीन भी मिल सकता है, लेकिन फिलहाल जो है आ, मतलब सीरीज़ के अनुसार चल रहा है तो सी डॉट इलेवन ही थ्री एंड थ्री आई में नेक्स्ट अपडेट के साथ मिलना चाहिए। तो यार ये थी नेक्स्ट अपडेट को लेके थोड़ी बहुत मेरे अकॉर्डिंग इन्फॉर्मेशन जो मैंने आप सभी के साथ शेयर कर दी। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो लाइक ठोक दो, मतलब ठोक दो ऊपर नीचे से जहां से होता है वहां से लाइक ठोको यार। एंड uh, uh, क्या सब्सक्राइब कर दो यार, सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर देना, वरना ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियोस आपसे मिस होती रहेंगी आगे भी। एंड मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good day, take care, bye bye.